So hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम जितेन और आप देख रहे हैं jiten tech. मैं आपके लिए computer के पार्ट्स लाया हूँ जो कि unboxing करने जा रहा हूँ। इसको मैं सब कुछ बारीकी से आपको बताऊंगा डिटेल्स और unboxing करके आपको सब कुछ दिखा दूंगा। आप वीडियो के अंत तक बने रहें और computer के पार्ट्स में क्या क्या लगता है सभी आप जान पाएंगे। मैं आपके लिए H61 motherbord build करने जा रहा हूँ जो कि डी डी आर थ्री है। एक computer बिल्ड करने में कौन कौन सा पार्ट लगता है और कैसे असेंबल करती है मैं आपको सब कुछ बारीकी से बता दूंगा। इसको मैं पहले unboxing करूंगा, फिर कैसे असेंबल करते हैं हार्डवेयर के माध्यम से मैं आपको सब कुछ बता दूंगा। पहले आप कंसिस्टेंट का H61 motherbord देखिए, फिर आप देख सकते हैं इसमें एस एम पी एस जो कि स्विच मोड पावर सप्लाई है। इसको मैं कहाँ यूज होता है और कैसे यूज करते हैं मैं आपको बारीकी से सब कुछ बता दूंगा। आप इसमें एच पी का माउस भी देख सकते हैं जो कि ये वायर वाला है। माउस दो तीन टाइप का है जो कि मैं आपको दिखाऊंगा। नेक्स्ट पे आप देख सकते हैं ये है cpu फैन जो कि जेब्रोनिक कंपनी का है। मैं आपको ये unboxing करके सब कुछ डिटेल्स बता दूंगा। एक computer में कैसा बिल्ड होता है मैं आपको बारीकी से सब कुछ बता दूंगा। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये है हार्ड डिस्क जो कि पाँच सौ जी बी का है। ये hard drive internal hard disk है जो कि cabinet के अंदर हम लगाते हैं। मैं आपको कैसे लगाते हैं बारीकी से सब कुछ बता दूंगा। पहले मैं इसको unboxing करके आपको दिखा दूंगा। आप इसमें देख सकते हैं पाँच सौ जी बी का ये हार्ड डिस्क ड्राइव है जो कि डाइची कंपनी का है। नेक्स्ट पे आप देख सकते हैं ये है रेंच जो कि केबल है। ये साटा पावर स्लेटर केबल है। फिर आप वीजीए केबल देख सकते हैं जो कि मॉनिटर के थ्रू डायरेक्ट cpu में जाता है और ये पावर सप्लाई केबल है जो कि लाइन के अंदर डायरेक्ट जाता है। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये है एच डी एम आई केबल। ये है किंगस्टन कंपनी का चौंसठ जी बी जो कि थ्री पॉइंट टू है। ये है पेन ड्राइव। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये है लाइट माउस जो कि मैं आपको पहले से एच पी का दिखाया, ये है लाइट माउस। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये है कीबोर्ड जो कि माउस कीबोर्ड साथ में रहता है। ये कीबोर्ड एक्सेस कंपनी का है जो कि बहुत सुंदर और मजबूत है। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये है वन टी बी का हार्ड डिस्क जो कि मैं आपको पहले पाँच सौ जी बी का हार्ड डिस्क दिखाया था। ये है वन टी बी का हार्ड डिस्क जो कि डाइची कंपनी का है। ये है नेटवर्क के वायरलेस माउस। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये है speaker जो कि computer बिल्ड होने के बाद हम इसको लगाएंगे और कैसे unboxing होता है मैं आपको बारीकी से सब कुछ बता दूंगा। ये है आर जी बी लाइट जो कि आप पहले से इसको जानते होंगे। ये है computer के cabinet के अंदर लगाते हैं जो कि गेम खेलने में और गेमिंग टाइप के पीसी बनाने में इसका यूज होता है। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये है आरबेस्ट का डी डी आर थ्री जो कि एट जी बी ram है। इसको कहाँ लगता है मैं आपको बारीकी से दिखा देता हूँ, पहले unboxing करके दिखाऊंगा।
फाइनली आप इसमें देख सकते हैं ये I three का फोर्थ जनरेशन जो कि cpu है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। चलिए मैं आपको सब कुछ बारीकी से सब कुछ unboxing करके दिखाऊंगा, आप वीडियो के अंत तक बने रहें। और कैसे unboxing होता है और कौन सा पार्ट कहाँ लगता है मैं आपको बारीकी से बता दूंगा। पहले हम cabinet को खोलते हैं और इसको unboxing करते हैं। आप इसमें देख सकते हैं ये है cabinet जो कि मॉनिटर का एक पार्ट्स है, एक्सेस कंपनी का है, जो कि ये आरजीबी लाइट भी लगा हुआ है। चलिए मैं आपको बारीकी से सब कुछ दिखा देता हूँ। अगर आपने हमारे चैनल पे नया है तो एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और कमेंट्स करके बता देना कि आपको कैसा लगा। मैं आपके लिए ऐसे नया नया वीडियो लाता रहूँगा और कैसे unboxing हो रहा है आप वीडियो के अंत तक बने रहें।
अगर आपको हमारे वीडियो बहुत अच्छा लगा तो एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और कमेंट्स करके बताना कि आपको कैसा लगा। मैं आपके लिए ऐसे ही नया नया वीडियो लाता रहूँगा। ये वीडियो में आपने देखा कि computer के पार्ट्स कैसे unboxing होता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको computer कैसे बिल्ड होता है आपको असेंबल करके दिखाऊंगा। आप वीडियो के एंड तक बने रहें और हमेशा ऐसे ही प्यार सपोर्ट करते रहें।